Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. तो अभी आपका SSC CPO का 23rd November यानी कि आज का सेकंड शिफ्ट का एग्जामिनेशन कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हम देखने वाले हैं इसका कंप्लीट एग्जाम एनालिसिस। सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा जो भी जीके के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके हम आंसर्स के साथ में उनकी बात करेंगे। और इसके अलावा आपका एक सेशन और आएगा रात को या कल मॉर्निंग तक, जिसमें कि मैं आपको फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं प्लस का सेकंड शिफ्ट में, अभी मुझे काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिल चुके हैं फर्स्ट शिफ्ट के और सेकंड शिफ्ट के कुछ क्वेश्चंस मिले हैं वो मैं अब वो अभी मैं आपको कराऊंगा। इसके बाद और भी ज़्यादा जब मिल जाएंगे, काफ़ी सारे जब क्वेश्चंस हो जाते हैं तो मैं आपको लास्ट में क्वेश्चंस तो कराऊंगा सही, उसके साथ में उसके आंसर्स और फिर उसके साथ के साथ मैं उसको आपका जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस बनेंगे उससे रिलेटेड जो भी डिटेल होगी वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा एक वीडियो में, वो आपकी रात को या फिर कल मॉर्निंग तक आ जाएगी। ठीक है, चलो खैर अब शुरू करते हैं फटाफट से फिर। तो देखो एक एक करके हम यहाँ पे क्वेश्चंस को शुरू कर लेते हैं। वेट अ सेकेंड, ये थोड़ा सा ओके। अब देखो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर वन अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो एक क्वेश्चन आपका आया था कि जो कोरोमंडल कोस्ट है वो कौन से स्टेट में है। Coromandel coast, alright, Coromandel coast के ऊपर आपका एक क्वेश्चन आया है। तो देखो ये कहाँ पर है अपना, ये है तमिलनाडु। जो आपके ऑप्शन है उसमें से कौन सा अपना राइट आंसर निकल के आ रहा है, कौन से स्टेट में, तो तमिलनाडु स्टेट अपना यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आपका आया था कि जो रेप्टाइल्स होते हैं, अब आपको पता है भाई जो क्रोकोडाइल है वो एक रेप्टाइल होता है कि नहीं होता है। तो क्वेश्चन ये था जो क्रोकोडाइल है उसमें कितने चैम्बर्ड हार्ट होता है, तो क्रोकोडाइल में होता है फोर चैम्बर्ड हार्ट, जबकि जितने भी रेप्टाइल्स होते हैं, ये बात आपको I hope कि पता होगी, जितने भी रेप्टाइल्स होते हैं उनमें कितना चैम्बर्ड हार्ट होता है, थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है। ओनली क्रोकोडाइल एक ऐसा एक्सेप्शन है, तीन चैम्बर हार्ट होते हैं सारे के सारे किसमें, रेप्टाइल्स में। जबकि क्या है यहाँ पर आपका क्रोकोडाइल ही एक ऐसा एक्सेप्शन है जिसके फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। किसकी बात करी जा रही है यहाँ पर, हार्ट की बात करी जा रही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक क्वेश्चन आपका ये आया था कि जो इंडिया विंस फ्रीडम ये बुक है, India wins freedom, India wins freedom ये जो बुक है ये किसने लिखी है। तो इंडिया विंस फ्रीडम आपको ये बुक के बारे में पता ही होगा, काफी इंपॉर्टेंट बुक रही है और इसमें काफी सारी डिटेलिंग मिलती है उस टाइम की जब आज़ादी जब इंडिया को मिली है। तो ये लिखी है अबुल कलाम आजाद ने। किसने लिखी है? अबुल कलाम आजाद ने लिखी है। क्लियर है, किसने लिखी है भाई? अबुल कलाम आजाद ने, ध्यान में रखना। अच्छा, एक क्वेश्चन आपका ये आया है जो जयप्रकाश नारायण है उनका दूसरा नाम, मतलब उन्हें किस नाम से जाना जाता था? जो जयप्रकाश नारायण जी हैं, जयप्रकाश नारायण। अच्छा, आपने एक चीज देखी होगी, मैं आपको सिलेक्शन पोस्ट के टाइम से ही बता रहा हूँ, जब से मैंने उन क्वेश्चंस को एनालाइज करवाया था, कि ये जो आपके जैसे मुंशी प्रेमचंद हो गए या फिर आपके मैथिली शरण गुप्त हो गए या फिर जितने भी अभी जो हिंदी की कहानियां लिखते हैं, काफ़ी साहित्यकार हैं, काफ़ी बड़े बड़े, उनसे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना। तो अब देखो जयप्रकाश नारायण के बारे में पूछ लिया, अब इनका नाम पूछा तो इन्हें क्या बोला जाता था? लोकनायक, ठीक है ना। क्या बोला जाता है इनको? लोकनायक, ना, लोकनायक के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर बना है चेस प्लेयर से, ठीक है। आपको वही गिवन चार ऑप्शंस थे तो उसमें से आपको बताना था चेस प्लेयर कौन है। गिवन में से चेस प्लेयर आपको देखना था और उसमें एक ऑप्शन था आपका आ, हम्पी कोनेरू, ठीक है ना, जो कोनेरू हम्पी है।
कोनेरू हम्पी। तो ये आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। कौन है चेस प्लेयर? कोनेरू हम्पी है, ग्रैंड, और ये तो आप ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। ऑलराइट, चलिए एक क्वेश्चन आपका ये बना था। अब अगर मैं आपसे बात करूं तो बिहू, बिहू जो है कहाँ का आपका डांस है? तो देखो बिहू है आपका असम का। कहाँ का है ये? असम का है। अच्छा, कोई क्वेश्चन अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि इधर उधर हुआ है थोड़ा सा, तो आप जरूर करेक्ट करके बता कि होता क्या ना, बच्चे जब एग्जाम देके आते हैं तो उनका माइंड से क्वेश्चन थोड़े से स्किप हो जाते हैं, है ना। तो अगर लेट से एक दो बातें ही याद हैं तो क्वेश्चन इधर उधर हो जाता है। अगर आपको कुछ क्वेश्चन में डाउट लगे कि इधर उधर हो सकता है तो कमेंट करके जरूर बताना, उसका करेक्ट क्वेश्चन बताना, ठीक है। और भी अगर आपको इसके अलावा क्वेश्चन याद हो तो नीचे कमेंट जरूर करें, ठीक है। अगर आपको और भी क्वेश्चंस याद है तो कमेंट करोगे तभी आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रोवाइड करवा पाओगे, तभी मैं आपको और भी ज़्यादा अच्छे से एनालिसिस करवा के और उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन वगैरह प्रोवाइड करवा पाऊंगा, ठीक है ना। और उसकी पीडीएफ भी मैं जो अभी आपको बताने लग रहा हूँ ये सारी की सारी आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करवा दूंगा, डोंट वरी, अभी मैं आपको बताऊंगा कहाँ मिलेगी। ऑलराइट, आपका एक क्वेश्चन ये आया था कि प्रियदर्शी, अच्छा एक क्वेश्चन आपका ये आया था प्रियदर्शी के नाम से कौन से सम्राट को जाना जाता है, ठीक है ना। प्रियदर्शी के नाम से कौन से मौर्यन मौर्यन, यहाँ पर आप देखेंगे कौन से मौर्यन एम्परर को हम यहाँ पर प्रियदर्शी के नाम से जानते हैं। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, तो अशोका को जानते हैं किसके नाम से? प्रियदर्शी के नाम से। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक क्वेश्चन आपका ये आया था कि जो आ, देखो अब इस क्वेश्चन में मुझे डाउट है कि पता नहीं बच्चे ने थोड़ा सा इधर उधर किया है या फिर क्या हुआ है। क्वेश्चन देखो ऐसा पूछा है कि party formed in Haridwar in 1914। क्या क्वेश्चन है? Party formed in Haridwar in Haridwar in 1914, यानी कि ये बोल रहा है कि 1914 में हरिद्वार में कौन सी पार्टी फॉर्म हुई है। तो देखो ऐसा है कि हरिद्वार में ना एक ही पार्टी फॉर्म हुई है जिसकी पहली मीटिंग हुई थी, और वो है द हिंदू महासभा, ठीक है ना। कौन सी है? द हिंदू महासभा है। लेकिन अब बात यह है कि ये जो हिंदू महासभा है ये ना 1914 में नहीं हुई है फॉर्म, ये हुई है आपकी 1915 में। तो मुझे जरा आप लोगों को अगर ये क्वेश्चन याद हो अच्छे से, करेक्ट क्वेश्चन याद हो, तो वो मुझे कमेंट करके बताना कि भैया एक्चुअली में क्वेश्चन यही था, ऑप्शन में आपका था हिंदू महासभा था कि नहीं था, है ना। उसके अकॉर्डिंग फिर हम बता पाएंगे यहाँ पे आपका करेक्ट क्या होना चाहिए था। आई थिंक यहाँ पे 1914 नहीं 1915 होगा, लेकिन 1914 भी रखा है तो उन्होंने दिसंबर के अकॉर्डिंग रख दिया होगा। तो यहाँ पर आपका द हिंदू महासभा आपके ऑप्शन में होना चाहिए, ठीक है। तो ये दो तीन बातें हैं, इनको ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक क्वेश्चन आपका आया था कि आर्टिकल नंबर 17 में किसके बारे में बताया गया है। आर्टिकल नंबर 17, देखो आर्टिकल आपके फंडामेंटल राइट से काफी ज्यादा पूछे गए हैं। 17 आर्टिकल में आपका अनटचेबिलिटी के बारे में बताया गया। अब ये तो सबको पता ही होगा, आर्टिकल नंबर 15, 16, 17 ये सारे सारे पता होंगे ना आपको, है ना। अगर नहीं पता है तो ये आपने अपने साथ बहुत ही बड़ा धोखा किया है, ठीक है। कम से कम फंडामेंटल राइट तो अभी तक याद करने चाहिए थे। तो देखो अनटचेबिलिटी के बारे में बताया गया आपका आर्टिकल नंबर 17 में। और अनटचेबिलिटी यहाँ पर ये नहीं है कि कास्ट के अकॉर्डिंग, कॉन्स्टिट्यूशन में आपका लिखा है कास्ट हो, रेस हो, सेक्स हो, मतलब जो भी है किसी भी की चीज़ के अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पर अनटचेबिलिटी को प्रैक्टिस में नहीं लाना है। ऑलराइट, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक आपका आर्टिकल से एक और क्वेश्चन आया है आर्टिकल नंबर 280 से। तो देखो आर्टिकल नंबर 280 में आपका फाइनेंस कमीशन के बारे में बात करी गई है। किसके बारे में बात करी गई है? फाइनेंस कमीशन के बारे में बात करी गई है। फिर इसके बाद अगर मैं आपसे बात करता हूं कि और क्या क्वेश्चंस आए हैं, तो अच्छा एक क्वेश्चन आपका ये आया है आर्सेनिक का केमिकल फॉर्मूला। अच्छा कुछ बच्चे आर्सेनिक बोल रहे हैं, कुछ बच्चे क्रिप्टन बोल रहे हैं, तो अब दोनों का ही मैं बता देता हूं। आर्सेनिक का आपका ए आर होता है, क्रिप्टन का आपका के आर होता है, ठीक है। दोनों ही ईजी से ही है, कुछ ज्यादा है नहीं। स्टार्टिंग के दो दो आप इनके क्या करेंगे, अल्फाबेट उठा लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक क्वेश्चन आपका ये आया है हरतोग कमीशन के बारे में, ठीक है। हरतोग कमीशन के बारे में आपका एक क्वेश्चन बना है, हरतोग कमीशन। तो देखो हरतोग कमीशन में क्या है एक्चुअली में, ये कमीशन आपका आया था 1929, यानी कि आज़ादी से पहले आया। अब अगर आज़ादी से पहले कोई कमीशन आया है तो ऑफकोर्स यहाँ पे ब्रिटिशर्स ही लेके आए होंगे। तो यहाँ पर ये ब्रिटिशर्स लेके आए थे इंडिया के जो एजुकेशन सिस्टम है उसके रिगार्डिंग यहाँ पर ये आपका कमीशन, एक्चुअली में कमीशन नहीं कमेटी यहाँ पर बैठाई गई थी, है ना, कमेटी थी ये। तो अब I think यहाँ पे क्वेश्चन भी आपका कमीशन नहीं कमेटी आया होगा, एक बार चेक करके मुझे बताना, ठीक है। अच्छा जिनको याद हो वो लोग ज़रूर करेंगे कमेंट, ठीक है, और भी क्वेश्चंस बताना, तभी मैं आपको और भी ज़्यादा अच्छे से बता पाऊंगा। अब एक क्वेश्चन मिहिरगढ़ के बारे में आया है, ऐसा कुछ आया है। अब क्वेश्चन तो पूरा नहीं बताया गया है मुझे यहाँ पे, लेकिन ये बताया मुझे कि मिहिरगढ़ करके कुछ आपका क्वेश्चन आया है। तो बस मैं बता देता हूँ आपका ये जो मिहिरगढ़ है वो राजस्थान में है। और अब बताना मुझे ज़रा एक बार क्वेश्चन क्या था इसका, आ, पाकिस्तान से रिलेट करके इसका कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। अब क्वेश्चन करेक्ट अगर आपको याद हो तो एक बार कमेंट करके बताइएगा। ऑल राइट, चलिए और क्वेश्चंस को देखते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन आपका ये पूछा गया है कि जो कैग है जीसी मुर्मू, एक्चुअली में कैग नहीं, यहाँ पे आपका क्वेश्चन ना जीसी मुर्मू के ऊपर पूछा गया था, जीसी मुर्मू के ऊपर पूछा गया। तो देखो जीसी मुर्मू राइट now अगर मैं अभी की बात करूं तो ये है अपने कैग, यानी कि कंट्रोलर ऑडिटर जनरल। ऑलराइट, और कैग की बात करूं ये कौन से आर्टिकल में आता है आपका, ये भी आपको पता होना चाहिए। खैर तो कैग आपका आता है कौन से आर्टिकल में, ये आप एक बार मुझे कमेंट करके बताएंगे कि ये जो आपका कैग होता है कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलो अच्छा, और जे एंड के के यहाँ पर गवर्नर का नाम पूछा गया, तो मुझे क्या लग रहा है आपका जे एंड के के जो पहले गवर्नर थे वो थे जीसी मुर्मू। तो क्वेश्चन ये आपका पुराने करंट अफेयर से उठा लिया गया है। और अभी अगर मैं राइट now बात करूँ तो जे एंड के के मनोज सिन्हा बन गए हैं। कौन बन गए हैं? मनोज सिन्हा बन गए हैं। तो क्वेश्चन है ये आपका पुराना, तो ये चीज़ यहाँ पर आपकी इफेक्ट करेगी। और मुझे लग रहा है करंट अफेयर आपका कहीं ना कहीं पुराना ही पूछा जा रहा है, ठीक है। और करंट अफेयर के बारे में ज़्यादा क्वेश्चन बच्चों ने बताया नहीं है, तो उसके बारे में आपको कुछ बता नहीं सकता हूँ करंट अफेयर कितना पुराना आ रहा है नहीं आ रहा है। जिन्हें याद हो वो नीचे कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। और बस जे एंड के का यही मुझे करंट अफेयर का एक क्वेश्चन मिला है, जिसके अकॉर्डिंगली मैं आपको ये बता सकता हूँ कि कहीं ना कहीं करंट अफेयर पुराना तो है, ठीक है, क्योंकि जीसी मुर्मू और जे एंड के का रिलेशन तो पुराना ही है। चलिए खैर, तो यहीं पर अब सेशन को एंड करेंगे। अच्छा मैथ के बारे में और बात कर लेते हैं। मैथ में कुछ खास एक्चुअली में आ नहीं रहा है, तो उसका एनालिसिस कराने का कोई मतलब भी नहीं है। बस आप अब जो भी आपने पढ़ा है ना रिवाइज करके चले जाओ, कैलकुलेशन अच्छे से करना और अप्रोक्सीमेशन थोड़ा अच्छे से लगा लेना। अप्रोक्सीमेशन लगाओगे सारे के सारे क्वेश्चंस धुआं धुआं हो जाएंगे, ठीक है। पाई चार्ट वगैरह वही आ रहा है जो पिछले साल आया था पेपर, पाई चार्ट के क्वेश्चंस आ रहे हैं और आपका जो हिस्टोग्राम है उससे रिलेटेड आ रहे हैं। तो हिस्टोग्राम पाई चार्ट को हो सकता है ये लोग कंबाइन करके हाइब्रिड वाला भी बना दें, तो उसमें भी ज़्यादा कुछ इश्यू पड़ेगा नहीं, है ना। तो बस यही कुछ नॉर्मल से क्वेश्चंस आ रहे हैं मैथ में, ज़्यादा कुछ दिक्कत पड़ेगी नहीं। और आपका एडवांस का पोर्शन भी ज़्यादा नहीं आ रहा, एडवांस लमसम आपका फोर्टी परसेंट आ रहा है और अरिथमेटिक आपका सिक्सटी परसेंट आ रहा है, ठीक है। तो ये सारी की सारी बातें हैं। और अगर मैं आपसे गुड अटेम्प्ट्स की बात करता हूँ तो गुड अटेम्प्ट्स आपके मैथ में ना लमसम थर्टी फाइव के ऊपर तो आराम से जाने चाहिए, ठीक है ना। फोर्टी तक के आपके गुड गुड अटेम्प्ट्स होने चाहिए मैथ में। कुछ क्वेश्चन जो छोड़ने लायक हैं वो आपको छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। स्किप करने की जब तक आप आर्ट सीखोगे नहीं तब तक काम चलेगा नहीं। और रीजनिंग भी आपकी, रीजनिंग में ना कैलेंडर के क्वेश्चंस बन रहे हैं, ठीक है। बच्चे कैलेंडर में बड़े इशू टेंशन में रहते हैं, आएगा नहीं आएगा। कैलेंडर के क्वेश्चंस आ रहे हैं डेट वाले, ठीक है। डेट वाले क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं। क्लॉक से क्वेश्चंस नहीं अभी तक देखने को मिला है, ठीक है। क्लॉक से आपका रीजनिंग में नहीं आया है। और बाकी आपका जो पिछले साल का पैटर्न रहा है same to same ditto follow कर रहा है ये, ठीक है। इंग्लिश में भी आपकी वोकेबलरी वाला जो पोर्शन है वो मैं आपको अलग वीडियो में करा दूंगा, ठीक है। जो भी वोकैब वगैरह आई है आपकी, तो ये सारी की सारी चीज़ें हम बाद में देख लेंगे। ऑलराइट, तो ये है आपका खैर पेपर का पूरा का पूरा खाका। तो यहीं पर मैं सेशन को एंड करता हूँ। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.